Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो भाई ये है फास्ट ट्रैक की बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग Smart watch और इसका नाम है Fastrack Revoltt FS1 pro। और इस वॉच की खासियत है इसकी डिस्प्ले, क्योंकि कंपनी का दावा है कि इसमें कर्व डिस्प्ले मिलती है और इसी को चेक करने के लिए मैंने वॉच को मंगा लिया और लगभग दो दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। तो क्या सच में इसमें कर्व डिस्प्ले है भी या नहीं और इसमें क्या अच्छा मिलता है क्या बुरा मिलता है, सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आज इसका Detailed Review होने वाला है और अगर आप लोगों को इस वॉच को परचेस करना है तो भाई वीडियो पूरी एंड तक देखें और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लें। बाकी वीडियो अगर पसंद आए और इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले unboxing वीडियो देखिए, उसके बाद वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर इस तरह का टिन वाला बॉक्स मिल जाता है जो कि काफ़ी मस्त लगता है और पुरानी यादें ताज़ा कर देता है। जैसा कि पहले की वॉचेस में मिलता था, इस तरह का बॉक्स मिल जाता है। और बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पर वॉच रखी हुई मिल जाती है विथ बारकोड, जो कि भाई काफ़ी अच्छा लगता है। उसके बाद चार्जिंग केबल मिल जाती है पोगो पिन वाली और काफ़ी सारे कार्ड्स मिल जाते हैं, जैसे कि सबसे पहले यूज़र मैनुअल दी गई है जो कि काफ़ी प्यारी सी है। उसके बाद क्यूआर कोड दिया गया है जिसको स्कैन करके आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर वारंटी कार्ड मिल जाता है और क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाती है। तो यही सारी चीज़ें बॉक्स में दी गई हैं। बाकी अब आते हैं वॉच की तरफ और देख सकते हैं भाई वॉच बहुत ही यूनिक और बहुत ही खूबसूरत लग रही है। इसको ऑन करते हैं और फ़ोन से पेयर करते हैं और ऑन करने के लिए आपको पावर देना पड़ेगा इसको। तो यहाँ पर मैंने पावर बैंक से इसको कनेक्ट कर दिया है और देख सकते हैं वॉच ऑन हो गई है। और इसको पेयर करना काफ़ी ईजी है। इसमें फास्ट ट्रैक स्मार्ट ऐप का सपोर्ट दिया गया है। बस ऐप को ओपन करना है और यहाँ पर क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है और आसानी से वॉच पेयर हो जाएगी। बाकी अच्छी बात है कि इसमें सिंगल चिप कनेक्टिविटी का फीचर दिया गया है, तो आपको बस ऐप में पेयर करना है और कॉलिंग फीचर एक्टिवेट हो जाएगा। तो ये रही वॉच। और सबसे पहले इसकी बिल्ड और डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर इस तरह की डिज़ाइन मिल जाती है जो कि बहुत ही खूबसूरत लगती है और इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है, तो मतलब ये पतली रिस्ट वालों के लिए नहीं है। बाकी जिनकी मीडियम साइज़ की रिस्ट है या फिर बड़ी रिस्ट है, दोनों पे ज़बरदस्त लगने वाली है। और इसमें आपको हल्का सा कर्वी डिज़ाइन मिल जाती है जो कि भाई बहुत ही यूनिक लगती है। उसके बाद बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर जो केस मिलता है वो प्लास्टिक का है, हालांकि इसमें मेटालिक फिनिश मिल जाती है तो देखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है, बट है ये प्लास्टिक और इसकी वजह से ये काफ़ी लाइट वेट है और काफ़ी कंफर्टेबल है। तो अगर आप देर तक भी पहनते हैं तो आपको ज़्यादा फील नहीं होगा। और यहाँ पर जो स्ट्रैप दिया गया है काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है और इस तरह का पैटर्न मिल जाता है। और यहाँ पर फास्ट ट्रैक की ब्रांडिंग है और इसका स्ट्रैप काफ़ी कंफर्टेबल है और मुझे पसंद आया। और इसका साइज़ है ट्वेंटी टू एम एम, बाकी रिप्लेसेबल स्ट्रैप है तो आप चेंज भी कर सकते हैं। तो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी अच्छी है इस वॉच की, बट यहाँ पर एक कमी है, इसमें आपको कोई भी फंक्शनल क्राउन नहीं मिलता है, बस नॉर्मल बटन मिल जाती है। और ये एक कमी रहती है फास्ट ट्रैक की वॉचेस में, क्योंकि फंक्शनल क्राउन से वॉच को यूज़ करना काफ़ी ईजी हो जाता है, बट वो चीज़ इसमें नहीं मिलती है। इसमें आई पी सिक्सटी एट की रेटिंग मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो इसको आप डेढ़ मीटर गहरे पानी तक यूज़ कर सकते हैं और बारिश में लेकर जा सकते हैं, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। चलो बात करते हैं इस वॉच के डिस्प्ले की। तो इसमें 1.96 इंचेस की सुपर Amoled Display मिल जाती है और भाई डिस्प्ले क्वालिटी वाकई में काफ़ी ज़बरदस्त है। इसमें four one zero into five zero two pixels का रेजोल्यूशन दिया गया है, तो डिस्प्ले बिल्कुल क्रिस्प है और शार्प है और काफ़ी तगड़ी ब्राइट है, क्योंकि मैंने इसको आउटडोर में यूज़ किया और वहाँ पर भी डिस्प्ले अच्छे से विजिबल थी। तो डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया है और यहाँ पर जो बेजल मिलते हैं आपको सिमेट्रिकल मिलते हैं, मतलब चारों एक जैसे बेजल मिलते हैं जो कि ठीक लगते हैं। तो डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया है, कोई भी शिकायत नहीं है। बट कंपनी का दावा है कि इसमें कर्व डिस्प्ले जो कि सच नहीं है। और देख सकते हैं यहाँ पर जो अंदर डिस्प्ले मिलती है वो फ्लैट मिलती है, बट डिस्प्ले के ऊपर जो ग्लास मिलता है वो हल्का सा कर्व मिलता है। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से टिल्ट करते हैं तो डिस्प्ले की विजिबिलिटी कम हो जाती है, और अगर कर्व डिस्प्ले होती है तो यहाँ पर डिस्प्ले अच्छे से विजिबल रहती है। बट देख सकते हैं डिस्प्ले की विजिबिलिटी कम हो जाती है और यहाँ पर जो ग्लास मिलता है वो हल्का सा कर्व मिलता है, बट डिस्प्ले फ्लैट मिलती है। लेकिन मुझे कोई भी शिकायत नहीं है क्योंकि इस प्राइस में कर्व डिस्प्ले देना बहुत ही मुश्किल है। और कंपनी ने यहाँ पर कर्व ग्लास दिया है जो कि एक अच्छी चीज़ लगी मुझे और दिखने में वॉच काफ़ी प्रीमियम लगती है। बाकी इसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर भी दिया गया है, जहाँ पर आपको दो तरह के वॉचेस मिल जाते हैं, एक एनालॉग दूसरा डिजिटल। और इसका जो एओडी वो काफ़ी ब्राइट है और कलरफुल है, जो कि मस्त लगता है। इस वॉच का रेस्ट एक सुपर फास्ट और रिस्पॉन्सिव है, तो जैसे ही हैंड को ट्विस्ट करेंगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगी और वापस लेकर जाएंगे डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी। और एओडी के साथ भी ये वर्क करता है, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। बाकी रही बात वॉचेस की, तो इसमें आपको बिल्ट इन फाइव वॉचेस मिल जाते हैं वॉच में और आप अपना फोटो भी लगा सकते हैं। बाकी क्वालिटी आप लोगों के सामने है। ऐप की बात करें तो वहाँ पर आपको 200 प्लस वॉच फेसेस का सपोर्ट दिया गया है और काफ़ी अच्छे अच्छे वॉचेस मिल जाते हैं इसमें। और इसमें आपको दो तरह की मेन्यू स्टाइल दी गई है, एक तो है लिस्ट व्यू, दूसरी है ग्रिड व्यू।
अब बात करते हैं इस वॉच के फीचर्स की, तो चलते हैं इसके मेन्यू में। तो सबसे पहले यहाँ पर माई फिटनेस में जाएंगे तो यहाँ पर स्टेप्स हो गया, उसके बाद कैलोरी, किलोमीटर, ये सब डेटा दिख जाता है। उसके बाद मल्टी स्पोर्ट्स में चलते हैं तो यहाँ पर आपको 110 स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं, जिसमें दुनिया भर के मोड्स दिए गए हैं, कोई भी कमी नहीं है इसमें। उसके बाद यहाँ से आप रिकॉर्ड्स देख सकते हैं। उसके बाद sleep tracking, heart rate, S P O two और यहाँ से आप स्ट्रेस लेवल चेक कर सकते हैं। और फ़ोन में जाएंगे तो यहाँ पर डायल पैड हो गया, उसके बाद कॉन्टैक्ट्स, जहाँ पर आप 10 कॉन्टैक्ट्स को सिंक कर सकते हैं। उसके बाद रिसेंट कॉल हो गया। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर वॉइस असिस्टेंट का फीचर दिया गया है जो कि अच्छे से वर्क करता है। उसके बाद इस वॉच में आपको 4 गेम मिल जाते हैं जो कि खेल कर आप टाइम पास कर सकते हैं। और पहले है 2048, उसके बाद दूसरा है पजल गेम, तीसरा है रेसिंग और चौथा है इस तरह का गेम। तो यहाँ पर आपको ढेर सारे गेम्स मिल जाते हैं। उसके बाद म्यूज़िक कंट्रोल, जहाँ पर आपको वॉल्यूम कम और ज़्यादा करने का ऑप्शन भी दिया गया है और सॉन्ग का नेम भी शो हो जाता है। उसके बाद कैमरा कंट्रोल हो गया और यहाँ से आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर वेदर फोरकास्ट, जहाँ पर आपको 7 दिन का वेदर शो हो जाता है। उसके बाद अलार्म हो गया, जहाँ पर वॉच ही अलार्म को सेट कर सकते हैं और कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर स्टॉप वॉच हो गया, टाइमर हो गया, उसके बाद फाइंड my phone हो गया, फ्लैश लाइट और यहाँ पर नोटिफिकेशन दिख जाती है। और लास्ट में आपको सेटिंग्स मिल जाती है। अब सेटिंग्स में चलते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले वॉच फेस हो गया, उसके बाद स्क्रीन टाइम, जहाँ पर आपको 30 सेकंड्स का टाइम दिया गया है। उसके बाद मेन्यू स्टाइल हो गया, वाइब्रेशन इंटेंसिटी। उसके बाद चलते हैं तो एओडी क्लॉक, जहाँ से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं और कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद साउंड सेटिंग्स, इसमें जाएंगे और देख सकते हैं यूआई काफ़ी ज़्यादा गंदा है और ख़ुद ब खुद स्क्रॉल हो जाता है। तो साउंड सेटिंग्स में चलते हैं तो यहाँ पर रिंग को ऑन ऑफ कर सकते हैं और वाइब्रेशन को ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद फ़ोन सेटिंग्स और क्यूआर कोड हो गया, पावर ऑफ, रीसेट, रीस्टार्ट, ये सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं।
तो भाई यहाँ पर आपको ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं, बट कैलकुलेटर मिसिंग है जो कि होना चाहिए था। और इसके पहले मैंने Fastrack Optimus smart watch का Review आप लोगों को दिया था, तो उसमें कैलकुलेटर का सपोर्ट मिलता था। और अगर आप लोगों को उस वॉच के बारे में जानकारी चाहिए तो यहाँ पर वीडियो को देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया वॉच है। रही बात एक्यूरेसी की, तो इस वॉच की एक्यूरेसी बिल्कुल ज़बरदस्त है। सबसे पहले इसके पेडोमीटर की बात करें तो ये काफ़ी अच्छे से वर्क करता है और अगर आप सौ कदम चलते हैं तो ये नाइन्टी एट, नाइन्टी नाइन काउंट कर लेता है। तो इसका पेडोमीटर काफ़ी अच्छा लगा मुझे। उसके बाद हार्ट रेट की बात करें तो भाई इसका सेंसर काफ़ी रिलायबल है और मैंने इसको चेक किया और ऑक्सीमीटर से कंपेयर किया तो देख सकते हैं जो रीडिंग आ रही है काफ़ी हद तक मैच कर रही है। तो पहले मैंने नॉर्मली चेक किया, उसके बाद मैंने दौड़ लगाई और जब मेरा बीपीएम बढ़ गया फिर मैंने चेक किया तो यहाँ पर भी रीडिंग काफ़ी हद तक एक्यूरेट थी। तो हार्ट रेट काफ़ी बढ़िया मिलता है इसमें। उसके बाद एस पी टू की बात करें तो वो उतना रिलायबल नहीं होता है, बट फिर भी इसकी रीडिंग काफ़ी हद तक एक्यूरेट आती है क्योंकि इसमें अलग से रेड लाइट सेंसर दिया गया है और इससे आप अपना स्ट्रेस लेवल भी चेक कर सकते हैं। बाकी इस वॉच की स्लीप ट्रैकिंग काफ़ी एक्यूरेट है और यहाँ पर आपको टोटल स्लीप, उसके बाद सोने का टाइम, उठने का टाइम, उसके बाद deep sleep, light sleep, awake time और आर ई एम भी शो हो जाता है। और मैंने इसको दिन में यूज़ किया तो यहाँ पर नैप टाइम भी आप देख सकते हैं, जो कि भाई काफ़ी सही लगा मुझे। तो एक्यूरेसी बिल्कुल टॉप नॉच है और अगर आप लोगों को फिटनेस के लिए एक अच्छी सी वॉच लेना है तो भाई इस वॉच को ज़रूर से देख सकते हैं। रही बात कॉलिंग की, तो इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन और स्पीकर दिया गया है और दोनों काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है, तो आराम से आप इससे बात कर सकते हैं। और जब कॉल आता है तो कॉल को कट कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं और इसमें कॉल स्विच का फीचर भी दिया गया है जो कि अच्छी बात है। बाकी स्पीकर की आवाज़ मैं आप लोगों को सुना देता हूँ।
Welcome to Jio. Hindi में जारी रखने के लिए एक दबाएं। To continue in English, press two.
तो भाई स्पीकर तो काफ़ी ज़्यादा लाउड है। बाकी नोटिफिकेशन की बात करें तो इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों का सपोर्ट दिया गया है और हिंदी के मैसेज पढ़ सकते हैं इसमें। रही बात इस वॉच के यूआई की, तो भाई इसका यूआई बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और काफ़ी ज़्यादा लैगी है।
जैसे कि ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर कंट्रोल सेंटर दिया गया है, उसके बाद नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ से नोटिफिकेशन देख सकते हैं और देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा लैग करता है। उसके बाद लेफ्ट से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको मेन्यू मिल जाती है जहाँ पर सारे फीचर्स दिए गए हैं और राइट से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर शॉर्टकट फीचर्स मिल जाते हैं। उसके बाद डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। बाकी बटन को प्रेस करेंगे तो डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी। तो इस तरह का यूआई दिया गया है इसमें। और भाई इसका टच रिस्पॉन्स बहुत ही गंदा है, जैसे कि देख सकते हैं टच करते हैं तो एक बार में ये वर्क नहीं करता है।
तो इसका यूआई अच्छा है बट काफ़ी लैगी है और यूज़ करने में मज़ा नहीं आती है। और कनेक्टिविटी की बात करें तो इसकी कनेक्टिविटी अच्छी है बट कई सारे इश्यूज देखने को मिलते हैं, जैसे कि अभी वॉच फ़ोन से कनेक्ट है
बट ऐप को ओपन करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पर ये क्यूआर कोड को मांग रही है, मतलब दोबारा पेयर करने के लिए बोल रही है, जबकि ऑलरेडी वॉच कनेक्ट है फ़ोन से। यहाँ पर मैं कॉल करके आप लोगों को दिखाता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर वॉच फ़ोन से कनेक्ट है, बट ऐप को ओपन करते हैं तो ये पेयरिंग के लिए बोल रहा है। तो ये इश्यू देखने को मिला मुझे। हालांकि इसमें अपडेट्स आते रहते हैं और अपडेट के साथ ये फिक्स हो जाएगा, बट अभी ये दिक्कत है इसमें। और ऐप की बात करें तो इसमें फास्ट ट्रैक स्मार्ट ऐप का सपोर्ट दिया गया है, जो कि काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है और आपको बेसिक सारे फीचर्स मिल जाते हैं। और अगर आप लोगों को ऐप के बारे में डिटेल में जानना है तो इस वाली वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पर मैंने बताया हुआ है। अब लास्ट में आते हैं इस वॉच के बैटरी बैकअप पे, तो भाई इसका बैटरी बैकअप भी वैसे ही है जैसा कि दूसरी वॉचेस में मिलता है और आपको दो दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा कॉलिंग फीचर के साथ। बाकी अगर आप कॉलिंग फीचर यूज़ नहीं करते हैं तो आपको तीन से चार दिन का बैटरी बैकअप भी मिल सकता है, जो कि देखा जाए तो ठीक ठाक है, अच्छा है। बट अच्छी बात है कि इसमें आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और अगर आप इसको दस मिनट चार्ज करते हैं आपको एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा और ये काफ़ी सही लगा मुझे। तो अब आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं। तो भाई मैंने इसको लिया है चौबीस सौ रुपये में और वैसे इसका रेगुलर प्राइस है अड़तीस सौ रुपये। अब अड़तीस सौ में तो ये बिल्कुल भी वर्थ नहीं है, बाकी चौबीस सौ में काफ़ी अच्छी वॉच है। हालांकि सेल में इसका प्राइस बाईस सौ तक गया था, बट जब मैंने इसको परचेस किया तो प्राइस बढ़ गया था। तो भाई चौबीस सौ पच्चीस सौ में काफ़ी अच्छी वॉच है और यहाँ पर जो डिस्प्ले काफ़ी शानदार है, उसके बाद एक्यूरेसी बिल्कुल टॉप नॉच है और ओवरऑल काफ़ी अच्छी वॉच है, आप लोग ले सकते हैं। बट कमी की बात करें तो यहाँ पर कुछ कमी है, जैसे कि इसका जो टच रिस्पॉन्स है वो उतना अच्छा नहीं है और यूआई काफ़ी लैग करता है, तो ये इसकी सबसे बड़ी कमी है। बाकी कनेक्टिविटी में थोड़े बहुत इशू हैं जो कि अपडेट से फिक्स हो जाएंगे। तो अगर आप लोगों को लेना है तो ले सकते हैं। बाकी आप लोगों की क्या राय है इस वॉच को लेकर कमेंट में बता सकते हैं। और हाँ, इसमें आपको कर्व डिस्प्ले नहीं मिलती है, फ्लैट डिस्प्ले मिलती है, इस बात का ध्यान रखना। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और वॉच भी पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप लोगों के मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आप लोग मुझे INSTAGRAM पर फॉलो भी कर सकते हैं, वहाँ पर मैं सभी का रिप्लाई देता हूँ, तो वहाँ पर भी जाकर आप डीएम कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय।